दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में आदमखोर बना जंगली हाथी। झारखंड में झुंड से बिछड़े जंगली हाथी का कहर जारी है। झारखंड में पिछले बारह दिनों में जंगली हाथी ने 16 लोगों की जान ले ली है। मंगलवार को झुंड से बिछड़े हाथी ने Ranchi के इटकी में पाँच लोगों को कुचल दिया, जिनमें से पाँच लोगों की मौत हो गई। ईडी ने झारखंड ग्रामीण विकास विभाग से जुड़े मामले में देश भर में की छापेमारी। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने झारखंड ग्रामीण विकास विभाग में कथित अनियमितताओं से जुड़े धन शोधन के एक मामले में मंगलवार को कई स्थानों पर छापा मारा। खबरों को माने तो संघीय जांच एजेंसी के अधिकारियों ने धन शोधन निवारण अधिनियम के प्रावधानों के तहत झारखंड की राजधानी Ranchi, Jamshedpur और दिल्ली समेत लगभग 24 स्थानों पर छापा मारा है। धनबाद में परिवार ने सामूहिक खुदकुशी की कोशिश। झारखंड के धनबाद से बड़ी खबर है। यहाँ एक दिल दहला देने वाला घटना सामने आया है। यहाँ के बरवा अड्डा थाना इलाके के पांडे बरवा में एक ही फैमिली के चार लोगों ने खुदकुशी करने की कोशिश की। सभी को गंभीर हालत में धनबाद के हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। खबरों को माने तो तीन माह के बच्चे की मौत के बाद परिवार सदमे में आया। उसके बाद यह घटना हुई। झारखंड में दो से तीन डिग्री तक बढ़ेगा तापमान। मौसम केंद्र के अनुसार अगले दो तीन दिन में झारखंड का तापमान दो से तीन डिग्री बढ़ जाएगा। इसके बाद दो दिनों तक उसमें कोई बदलाव नहीं आएगा। मौसम विभाग के अनुसार केवल उच्चतम तापमान में वृद्धि होगी। न्यूनतम तापमान में अगले पाँच दिनों तक किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। इस दौरान आसमान साफ रहेगा, मौसम शुष्क रहेगा। साथ ही यह भी कहा गया है कि झारखंड के दक्षिणी इलाके में आंशिक बादल छाए रहेंगे। तेईस फरवरी को सचिवालय का घेराव करेंगे झारखंड सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी। प्रशासन से वार्ता की पहल करने के बाद भी कोई सकारात्मक रुख नहीं मिलने से नाराज झारखंड सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी अब आंदोलन का रुख अपनाने वाले हैं, जिसको लेकर वो तेईस फरवरी को सचिवालय का घेराव करेंगे। खबरों को माने तो झारखंड सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी के द्वारा तीन चरण में घेराव करने की योजना है। झारखंड में बर्ड फ्लू की आहट को लेकर अलर्ट जारी। होली से ठीक पहले झारखंड में बर्ड फ्लू की आहट को लेकर स्वास्थ्य महकमे ने अलर्ट जारी कर दिया है। झारखंड के bokaro जिले में एक सप्ताह के अंदर एक हजार से अधिक मुर्गियों की मौत हो गई है। रविवार को यहां राजकीय कुक्कुट सेंटर में कड़कनाथ नस्ल के साढ़े तीन सौ से अधिक मुर्गों की मौत के बाद हड़कंप मच गया। अब इनके सैंपल kolkata और भोपाल भेजे गए हैं।
झारखंड में दो प्राइवेट विश्वविद्यालय की स्थापना को मिली मंजूरी। झारखंड सरकार ने दिनेश सिंह विश्वविद्यालय अधिनियम 2022 की स्वीकृति दी है। यह विश्वविद्यालय झारखंड के गढ़वा जिले में स्थापित होगा, जिसका दायरा पूरे झारखंड में होगा। डिप्लोमा डिग्री पाठ्यक्रम की पढ़ाई होगी। विश्वविद्यालय में कुलपति, कुल सचिव, परीक्षा नियंत्रक सहित अन्य शिक्षक व कर्मियों के पद सृजित किए जाएंगे। साथ ही सरकार ने सोना देवी विश्वविद्यालय अधिनियम 2022 की भी स्वीकृति दी है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल में निकली बम्पर भर्ती। पुलिस या सेना भर्ती की तैयारी में लगे युवाओं के लिए एक बार फिर शानदार अवसर है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी CISF में इन दिनों बम्पर भर्तियां निकली हैं। यहां कांस्टेबल के 450 से अधिक पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया चल रही है। उम्मीदवार C I S F R E C double T dot I N पर जाकर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के माध्यम से 22 फरवरी तक आवेदन जमा कर सकते हैं। सरकार खुले बाजार में बेचेगी 20 लाख टन गेहूं। खबर है कि गेहूं के दाम कम करने के लिए केंद्र सरकार ने एक बार फिर से खुले बाजार में गेहूं बेचने का निर्णय लिया है। इस बार वे अतिरिक्त 20 लाख टन गेहूं खुले बाजार में बेचेगी। इससे पहले ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने 30 लाख टन गेहूं बेचने को हरी झंडी दी थी। बढ़ सकता है भारतीय शेयर बाजार के ट्रेडिंग का समय। भारतीय शेयर बाजार में कारोबार के समय को लेकर यह दावा किया जा रहा है कि इसके समय को बढ़ाया जा सकता है। न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने एक बिजनेस चैनल के हवाले से यह दावा किया है। बता दें कि फिलहाल कैश और फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट के दोनों ही बाजार सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट को खुलती है, दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर बंद हो जाती है। अग्निपथ योजना में बड़ा बदलाव, अब ये लोग भी कर सकेंगे आवेदन। मोदी सरकार की बहुचर्चित स्कीम अग्निपथ को लेकर बड़ी खबर सामने है। सरकार ने अग्निपथ योजना से जुड़े नियमों में बड़ा बदलाव कर दिया है। इस योजना में अब उन लोगों को भी आवेदन की छूट दे दी गई है जिनको पहले से इससे वंचित रखा गया था। केंद्र सरकार ने घोषणा की है कि अग्निपथ योजना में अब आईटीआई पॉलिटेक्निक पास आउट भी आवेदन कर सकेंगे। दरअसल केंद्र सरकार ने अग्निपथ भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए योग्यता मानदंडों को बढ़ा दिया है। नई घोषणा के अनुसार अब इस योजना में प्री स्किल्ड युवा भी हिस्सा ले सकेंगे। हालांकि इस तरह के आवेदन केवल टेक्निकल ब्रांच में ही होंगे। सरकार की इस पहल से उन प्री स्किल्ड युवाओं को भी प्रोत्साहन मिलेगा जो अपने आप को पहले वंचित मानकर चल रहे थे।
देश में कोरोना संक्रमण के पंचानबे नए मामले। भारत में एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के पंचानबे नए मामले सामने आने के बाद देश में अभी तक संक्रमित हुए लोगों की संख्या बढ़कर चार करोड़ छियालीस लाख पचासी हजार एक सौ बत्तीस हो गई है। वहीं उपचाराधीन मरीजों की संख्या बढ़कर एक हजार नौ सौ इक्कीस हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से मंगलवार को सुबह आठ बजे जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना वायरस संक्रमण से जान गंवाने वाले लोगों की संख्या पाँच लाख तीस हजार सात सौ इकसठ है। ताज़ा आंकड़ों के अनुसार भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के उपचाराधीन मरीजों की संख्या एक हजार नौ सौ इक्कीस है, जो कुल मामलों का शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत है। मरीजों के रिकवर होने की राष्ट्रीय दर अंठानवे दशमलव आठ एक फीसदी है। देश में अभी तक कुल चार करोड़ इकतालीस लाख बावन हजार चार सौ साठ लोग संक्रमण से रिकवर हो चुके हैं। लोगों को खूब भा रही वंदे भारत एक्सप्रेस देश के 108 जिलों में मचा रही धूम। भारतीय रेलवे ने देश के विकास में बहुत बड़ा योगदान दिया है। आरामदायक और उन्नत रेल यात्रा अनुभव के एक नए युग की शुरुआत करते हुए नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनें रेल परिवहन में भारत की उभरती ताकत का नया चेहरा बन गई हैं। यह आधुनिक सेमी हाई स्पीड ट्रेन यात्रियों को एक सुखद यात्रा अनुभव प्रदान करते हुए बेहतर डिज़ाइन, इंटीरियर और गति के मानकों पर भारतीय रेलवे के लिए एक बड़ी बात है। यह ट्रेन आत्मनिर्भर भारत का एक शानदार प्रतीक और उदाहरण है। यह वंदे भारत एक्सप्रेस महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों की राजधानियों को जोड़ती है। खबरों को माने तो फरवरी 2019 में लॉन्च होने के बाद से अत्यंत लोकप्रिय सेवा के रूप में वर्तमान में 10 वंदे भारत ट्रेनें 17 राज्यों के 108 जिलों को जोड़ती हुई चल रही है। 10 साल पुराना है आधार कार्ड तो फटाफट कर लें अपडेट। सरकार ने अब आधार कार्ड से जुड़ा एक और निर्देश जारी किया है, जिसमें 10 साल से पुराने आधार कार्ड को अपडेट करने के लिए कहा गया है। UIDAI ने एक ट्वीट कर जारी कर लोगों से अपने 10 साल पुराने आधार को अपडेट करवाने की बात कही है। UIDAI ने ट्वीट कर लिखा, यदि आपका आधार 10 साल पहले बना था और इसे अपडेट नहीं किया गया है तो आपसे अनुरोध किया जाता है कि आप अपनी पहचान के प्रमाण और पते के प्रमाण के दस्तावेजों को अपलोड कर इसे फिर से सत्यापित करें। ऑनलाइन अपलोड करने का शुल्क पच्चीस रुपये और ऑफलाइन के लिए पचास रुपये है। इसका मतलब है कि आपका आधार दस साल पुराना हो गया है और आपने अभी तक अपने नए एड्रेस, मोबाइल नंबर आदि को अपडेट नहीं किया है तो उसे ऑनलाइन या ऑफलाइन तरीके से तुरंत अपडेट कर लें। इसके साथ ही UIDAI ने जालसाजी करने वालों से सावधान रहने के लिए भी कहा है।
सत्तर प्रतिशत प्लेसमेंट नहीं कराने पर नहीं रहेगी आईआईटी की मान्यता। अब प्रशिक्षण पाने वाले युवाओं को रोजगार के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। उन्हें रोजगार दिलाने की जिम्मेदारी संबंधित आईटीआई की होगी। अगर संस्थान ने तीन साल में ट्रेनिंग पाने वाले सत्तर फीसदी छात्रों का प्लेसमेंट नहीं कराया तो उसकी मान्यता खत्म कर दी जाएगी। यही नहीं, सीटों में भी कटौती हो सकती है। व्यावसायिक शिक्षा के प्रति युवाओं का रुझान बढ़ाने के लिए नए बदलाव होने जा रहे हैं। इसके लिए National Council for Vocational Education and Training यानी एनसीवीटी ने नई गाइडलाइन तैयार की है। नई व्यवस्था के तहत जहां से युवा प्रशिक्षण ले रहे होंगे, उन्हें रोजगार दिलाने की जिम्मेवारी भी उसी संस्थान की होगी। उदाहरण के तौर पर अधिकतम तीस छात्रों वाले बैच में से इक्कीस छात्रों को रोजगार दिलाना ही होगा। इसके लागू होने के बाद अपनी मान्यता बचाए रखने के लिए संस्थान कंपनियों से संपर्क स्थापित कर अधिक से अधिक प्लेसमेंट ड्राइव आयोजित कराएंगे। बिजली उत्पादन बढ़ाने के लिए सरकार ने लागू किया आपातकालीन कानून। गर्मी के मौसम में बिजली की खपत में संभावित वृद्धि को देखते हुए केंद्र सरकार ने सोमवार को एक आपातकालीन कानून लागू किया। इस आपातकालीन कानून को लागू करने का उद्देश्य आयातित कोयले पर चलने वाले बिजली संयंत्रों को उत्पादन को अधिकतम करने के लिए मजबूर करना है। समाचार एजेंसी रॉयटर्स ने ऊर्जा मंत्रालय के आंतरिक नोटिस के हवाले से यह खबर दी है। बता दें कि पिछले कई सालों में यह दूसरी बार है जब आपातकालीन कानून लागू किया गया है। भारत के कई पावर प्लांट आयातित कोयले का उपयोग करते हैं। हालांकि उन्होंने हाल के समय में उन्होंने पूरी क्षमता से काम नहीं किया है, क्योंकि उन्हें सस्ते घरेलू कोयले से उत्पादन बिजली के साथ प्रतिस्पर्धा करना मुश्किल हो गया है। इसमें पश्चिमी राज्य गुजरात में स्थित अडानी पावर और टाटा पावर के स्वामित्व वाले पावर प्लांट भी शामिल हैं।